हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel ShubhaM E CLASSES में। जैसा आप सभी को पता है आज संडे है और आज हम एक आर्मी का कंप्लीट पूरे 50 प्रश्नों का मॉडल टेस्ट पेपर डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले army GD clerk tradesman technical exam के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होंगे। मैं उम्मीद करूंगा आज का सेशन आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल लगेगा। सभी को अपना कंप्लीट टेस्ट लगाना है और कॉपी पेन भी साथ में लेकर बैठिएगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा प्रश्नों की संख्या टोटल 50 है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूं यहाँ पे 40 प्लस क्वेश्चन राइट करने का। लैंग्वेज हमारी आज के मॉडल पेपर की हिंदी और इंग्लिश दोनों रहने वाली है। पहला क्वेश्चन है आपके सामने सेक्शन ए सामान्य ज्ञान से, जल्दी से आंसर करिए। और देखिएगा आज किसी भी प्रश्न के ऑप्शन नहीं बोले जाएंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन और डायरेक्ट आंसर की तरफ चलेंगे। अगर आपको समय चाहिए तो आप सेशन को बीच में रोक सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, रामायण की रचना किसने की? Who composed Ramayana? तो रामायण की रचना किसने की है? महर्षि वाल्मीकि ने की है। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। महर्षि वेदव्यास के बारे में आपको पता है, महाभारत की रचना की है और तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना की है। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने है, आंसर करिए। निम्नलिखित में से क्या संसद का निम्न सदन होता है? Which of the following is the lower house of the parliament? Answer match करिए, क्या सभी ऑप्शन बी को आंसर दे रहे हैं? लोकसभा आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने स्क्रीन पर, शहर नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? The city Nashik is situated on the banks of which river? तो नासिक शहर जो है ये आपका गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने स्क्रीन पर आंसर करिए। इंडियन मिलिट्री अकादमी कहाँ स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। Where is the Indian military academy located? Option A जिन्होंने आंसर दिया है देहरादून, उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। भारत में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। Which state is the largest producer of sugar cane in India? हाँ जी, क्या सभी ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं? उत्तर प्रदेश आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन है सामने, विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? Where is the victory pillar located?
विजय स्तंभ जो है यह आपका चित्तौड़गढ़ में है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर रहेगा। और देखिएगा आज ऑप्शन भी डिस्कस नहीं होंगे और किसी क्वेश्चन की डिटेल्ड भी डिस्कस नहीं होगी, राइट। आज आपका मॉडल पेपर लग रहा है तो क्वेश्चन और डायरेक्ट आंसर, क्योंकि हमें आगे मैथ्स और रीजनिंग भी सॉल्व करना है और मैं नहीं चाहता कि आपका ये सेशन बहुत ही ज़्यादा लेंथी हो। जितनी आपको ज़रूरत है उतना ही आपको दिया जाएगा। आपको आज कंप्लीट टेस्ट लगाना है बस, और लास्ट में सभी का स्कोर कमेंट बॉक्स में चाहिए। इसका आंसर करिए। भारत में जिप्सम का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? ऑप्शन बी करेक्ट आंसर रहेगा, राजस्थान। क्वेश्चन नंबर एट, आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? Very very important, when was Arya Samaj established? तो आर्य समाज की स्थापना 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन, अमरकंटक किस नदी का उद्गम स्थल है? Amarkantak is the origin of which river? तो अमरकंटक की पहाड़ियों से नर्मदा नदी का उद्गम स्थल होता है। ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर दस देखिए, मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मुगल वंश की स्थापना बाबर ने की थी। ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर रहेगा, सन 1526 में। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए, किसे भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है? Who is called the father of Indian Renaissance? भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है राजा राम मोहन राय को। क्या सभी ऑप्शन बी को आंसर दे रहे हैं? 12 नंबर क्वेश्चन देखिए इसी के साथ, प्रथम एशियाई खेल कहाँ आयोजित किए गए थे? Where were the first Asian game held? Answer कर दो जल्दी से। क्या सभी ऑप्शन ए को आंसर दे रहे हैं? प्रथम एशियाई खेल नई दिल्ली में आयोजित किए गए थे। इसको सिर्फ आप दिल्ली भी बोलेंगे तो भी चलेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए जी सामने स्क्रीन पर, राष्ट्रपति लोकसभा में कितने सदस्य मनोनीत करता है? How many members does the president nominated in the Lok Sabha?
तो राष्ट्रपति लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन के सदस्य मनोनीत करता है। ऑप्शन आपका बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चौदह नंबर क्वेश्चन आपके सामने, असहयोग आंदोलन किस वर्ष हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। असहयोग आंदोलन आपका 1920 में हुआ था। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है। और इसी के साथ क्वेश्चन नंबर पंद्रह है सामान्य ज्ञान का लास्ट क्वेश्चन, लाई हरोबा किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? जल्दी से आंसर करिए, ऑप्शन आपके सामने स्क्रीन पर हैं। और यहाँ पे ऑप्शन है जिन्होंने आंसर दिया है मणिपुर, उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है जी। लाई हरोबा मणिपुर का लोक नृत्य है और ये वहाँ पे एक उत्सव के रूप में भी मनाया जाता है। तो यहाँ पे आपका सेक्शन ए कंप्लीट। बढ़ते हैं सेक्शन बी, 16 से 30 पूरे 15 प्रश्न सामान्य विज्ञान के। और देखिएगा कम स्कोर आपको सेक्शन वाइज करना है कि सेक्शन ए में कितने राइट हुए हैं, सेक्शन बी में, सेक्शन सी और सेक्शन डी में। सेशन कंप्लीट होने के बाद सभी को लास्ट में अपना स्कोर कमेंट करना है सेक्शन वाइज। 16 नंबर क्वेश्चन है, आंसर करिए। वायुमंडलीय दाब किस यंत्र से मापा जाता है? तो यहाँ पे option B A, option A जिन्होंने आंसर दिया है बैरोमीटर, उनका आंसर करेक्ट है। फैदोमीटर से आपको पता है समुद्र की गहराई मापते हैं और लैक्टोमीटर से दूध की शुद्धता मापी जाती है। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा है? Which is the omnibus blood group, और इसको यूनिवर्सल एक्सेप्टर भी बोलते हैं। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर आएगा, ए बी। क्लियर। और अगर आपको बोलता कि सर्वदाता ब्लड ग्रुप कौन सा है, यूनिवर्सल डोनर, तो आपको ऑप्शन सी आंसर करना था ओ। क्वेश्चन नंबर अठारह, पार्सेक किसकी इकाई है? Parsec is the unit of, option available है, आंसर करिए बस। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर रहेगा, पार्सेक जो है खगोलीय दूरी की इकाई है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, सिनेबार किस धातु का अयस्क है? सिंपल क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में भी आया है और हमारे द्वारा भी बहुत बार रिपीट करवाया गया है। सिनेबार पारे का अयस्क है, mercury, option D correct answer है।
चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ। ग्लूकोमा रोग शरीर के किस अंग से संबंधित है? Glaucoma disease is related to which part of the body? Option यहाँ पे आपका डी करेक्ट आंसर रहेगा, ग्लूकोमा आंख से संबंधित बीमारी होती है। 21 नंबर क्वेश्चन देखिए जी, वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? Which gas is filled in the tyres of an aircraft? देखिए वायुयान के टायरों में हीलियम गैस भरी जाती है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि हीलियम गैस जो है ये सबसे हल्की गैस होती है, इसीलिए इसको वायुयान के टायरों में भरते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 है आपके सामने, आंसर करिए। किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, या यूँ कहें कि कौन से रंग का प्रकाश सबसे अधिक फैलता है? अब देखिए ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर रहेगा, बैंगनी रंग, क्योंकि बैंगनी रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है, तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है, इसी कारण ये रंग सबसे अधिक फैलता है। क्वेश्चन नंबर 23, पानी का घनत्व कितने डिग्री तापमान पर अधिक होता है? क्या आंसर करोगे? आंसर ऑप्शन ए आंसर करना है, चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व सबसे अधिक होता है। तेईस नंबर हो गया है। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? On what principle does the hydrogen bomb work? Hydrogen bomb आपका नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर काम करता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन, प्याज में खाने योग्य भाग कौन सा है? जल्दी से आंसर करिए। और अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आपका कोई फ्रेंड आर्मी की तैयारी करता है उसे हमारा चैनल ज़रूर शेयर करेंगे। और यदि आपको लगता है हमारा चैनल आपके लिए हेल्पफुल है, आप इस हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। प्याज का खाने योग्य भाग होता है उसको हम तना बोलते हैं। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने छब्बीस, सूर्य में कौन सी गैस सर्वाधिक मात्रा में होती है? सूर्य में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस है आपकी hydrogen. Option A correct answer है। हाइड्रोजन के बाद दूसरे नंबर पे हीलियम सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? Which is the largest endocrine gland of the body? देखिए, यकृत ग्रंथि क्या है? शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। परंतु यदि हम अंतःस्रावी ग्रंथि की बात करें तो यहाँ पे आपका ऑप्शन डी करेक्ट होगा, सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है थायराइड। क्वेश्चन नंबर है आपके सामने ट्वेंटी एट, धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? What is the chemical name of washing soda? तो धावन सोडा का रासायनिक नाम है sodium carbonate. Option C correct answer होगा। फॉर्मूला होता है N A two C O three. इसी के साथ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है साइंस का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, बांझपन किस विटामिन की कमी के कारण होता है? Infertility is caused due to deficiency of which vitamin? तो देखिए, विटामिन ई ऐसा विटामिन है जो कि जन्म प्रजनन की क्षमता के लिए आवश्यक होता है। इसकी कमी से आपकी जन्म प्रजनन यानी कि इम्यूनिटी में भी कमी आने लगती है और यही बांझपन का कारण बनती है। ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर होगा। परंतु ध्यान रखिएगा, जो विटामिन डी है ये भी आपका कुछ हद तक बांझपन की समस्या के लिए उत्तरदायी है। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और देखिएगा, अभी तक आप सभी ने हमारी ई बुक नहीं ली है। इस समय हमारी दो ई बुक अवेलेबल है। एक है हमारी 2800 क्वेश्चन जीके जीएस वाली और दूसरी हमारी है मॉडल पेपर वाली ई बुक। इनमें से आपको कोई भी ई बुक लेनी है, आपको क्या करना है, दिए गए नंबर पे फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे करके पेमेंट करना है और व्हाट्सएप पे इसका स्क्रीनशॉट भेजना है। हमारी ई बुक आपको 10 से 15 मिनट के अंदर व्हाट्सएप पर भेज दी जाएगी। और आप सभी बोल रहे थे नई ई बुक कब लॉन्च होने वाली है, तो देखिएगा नई ई बुक आपकी 99% बनकर तैयार हो चुकी है, राइट। परंतु जैसे ही आपकी एग्ज़ाम डेट क्लियर होगी उसके बाद ही हमारी जो ई बुक है वो लॉन्च की जाएगी। तब तक अगर आप सभी ने ये वाली ई बुक्स नहीं ली हैं तो आप इनको ले सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी आपके सामने, वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा लगभग कितने प्रतिशत होती है? सबसे सिंपल क्वेश्चन है और सभी का आंसर करेक्ट आना चाहिए। तो वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा लगभग 78% होती है। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका सेक्शन ए, सेक्शन बी दोनों कंप्लीट हैं। सेक्शन सी की तरफ चलते हैं, मैथ्स यानी कि गणित, और इसी के साथ कॉपी पेन लेकर बैठिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर करिए। टेस्ट सभी को कंप्लीट लगाना है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ, इसका सॉल्यूशन करिए।
तो देखिए पहले हम इन दोनों को सोल्व करेंगे एज ए फ्रैक्शन, राइट। तो फ्रैक्शन में सोल्व करना सभी को आता होगा। छः तीन अठारह और अठारह और दो यहाँ पे कितना हो जाएगा, बीस बटे तीन माइनस चार तीन बारह और एक तेरह, यहाँ पे तेरह बटे तीन। इस वैल्यू को सॉल्व करना है। तो देखिएगा जब भी यहाँ पे बेस सेम हो तो इनका जो एलसीएम आएगा वो कितना आ जाएगा, तीन ही रहेगा। अब क्योंकि बेस सेम है तो आपको कुछ भी नहीं करना, आपको बीस में से डायरेक्ट तेरह को माइनस करना है। तो यहाँ पे कितना बनेगा आपका, सात बनेगा। सात बटे तीन को सोल्व करेंगे तो यहाँ पे कितना होगा, तीन दूनी छः, दो सही एक बटा तीन। ऑप्शन यहाँ पे आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बताइए क्या सभी ऑप्शन ए को आंसर दे रहे हैं? क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिए जी आपके सामने, इकाई का अंक ज्ञात करें। इसमें आपको यूनिट डिजिट बताना है। तो देखिए क्योंकि हमें यूनिट डिजिट बताना है तो हम क्यों ना सिर्फ यूनिट डिजिट को ही सॉल्व करें। देखिए यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन है और यूनिट डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन दूनी छः, प्लस का साइन है बीच में तो मैंने प्लस उतार दिया। यहाँ पर भी यूनिट डिजिट को ही सॉल्व करते हैं, तीन एकम तीन। और अगर हम इन दोनों को सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे नाइन आएगा, यानी कि इस पूरी इक्वेशन को सॉल्व करने पर आपके सामने जो भी संख्या आएगी उसका यूनिट डिजिट क्या होगा, नाइन ही होगा। ऑप्शन यहाँ पे आपका डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सभी को समझ में आ रहा है ना? अगर आपको ये क्वेश्चन मेरे से पहले आते हैं तो मेरे से पहले आंसर देने का प्रयास करिए, राइट, और आंसर मैच करिए कि क्या आपका आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखिए इसी के साथ, ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा भिन्न है? भिन्न आपको दिया है one by three, two by five, three by seven और थ्री बाई फाइव। दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, एक तो इनको आपस में इसको आप सॉल्व करिए डिवाइड करके, इन दोनों को सभी को डिवाइड करके सॉल्व करिए, उसके बाद देखिए कौन सा सबसे बड़ा भिन्न है। या फिर मैं आपको एक और तरीका बताता हूँ। देखिए आपको क्या करना है, इनको आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई करते चले जाना है। जिसकी भी ऊपर वाली संख्या बड़ी आएगी वो वाला भिन्न सबसे बड़ा होगा, राइट। देखिए मैं करके बताता हूँ। पहले इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए पाँच एकम पाँच, यहाँ पे ऊपर पाँच आ रहा है, तीन दूनी छः, यानी कि इसके ऊपर छः आ रहा है तो इन दोनों में, इन दोनों में ये वाली संख्या बड़ी है।
इतना क्लियर है? अब क्योंकि ये वाली संख्या बड़ी है तो हम अब इसको लेते हैं, इसको आप भूल जाइए। क्लियर? इसको भूल जाइए। अब इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, सात दूनी चौदह और पाँच को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह। तो यहाँ पर भी जो ये वाली संख्या है बड़ी है, ये वाला जो फ्रैक्शन है वो सबसे बड़ा है इन दोनों में। तो फिर से इस वाली दोनों संख्याओं को भूल जाइए। अब इन लास्ट की दो संख्याओं में कंपटीशन है, इनको भी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए। पाँच तिया पंद्रह, सात को तीन से करेंगे सात तिया इक्कीस, यानी कि जो ये वाली फ्रैक्शन है आपकी थ्री बाई फाइव, ये जो फ्रैक्शन है ये सबसे बड़ी फ्रैक्शन है। ऑप्शन यहाँ पे आपका डी करेक्ट आंसर होगा। आप इस तरीके से भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। समझ पा रहे होंगे। चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए जल्दी से। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और ये टाइप एग्जाम में पूछी ही जाती है। किसी राशि पर दो वर्ष के लिए पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से साधारण ब्याज तथा चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर पच्चीस रुपये होगा। तो देखिए, जब भी ऐसा प्रश्न दिखाई दे और आपको समय सिर्फ दो वर्ष का दिया हो, तब आपको ये ट्रिक, ये फॉर्मूला लगाना है। फॉर्मूला क्या है? Difference is equal to principal into R upon hundred. यहाँ पे आपको स्क्वायर करना है, क्योंकि समय आपको दो वर्ष का दिया है, इसलिए आपको ये ट्रिक लगानी है। क्लियर है? तो देखिए, डिफरेंस आपको दिया है पच्चीस रुपये, प्रिंसिपल आपको निकालना है इनटू रेट ऑफ इंटरेस्ट पाँच परसेंट है, तो ये आपका पाँच बटे सौ हो जाएगा। अब क्योंकि इनके ऊपर स्क्वायर है तो मैं यहीं पे इनको डायरेक्टली सॉल्व कर लेता हूँ। ये ट्वेंटी फाइव बन जाएगा और यहाँ पे नीचे दो ज़ीरो और आ जाएंगी। हाँ जी, क्या इतना सभी समझ पा रहे हो? तो देखिए, पच्चीस से करेंगे इसको भाग, पच्चीस चौके सौ, नीचे चार सौ आ जाएगा। और ये जब चार सौ इधर जाके पच्चीस में मल्टीप्लाई होगा तो प्रिंसिपल की वैल्यू कितनी आ जाएगी? पच्चीस चौके सौ, प्रिंसिपल आपका आ जाएगा दस हज़ार रुपये। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस पे चलते हैं। किसी पंखे का अंकित मूल्य छः सौ बीस रुपये है, उस पर पंद्रह प्रतिशत की छूट दी गई तो उसका विक्रय मूल्य ज्ञात करें। कर लोगे? देखिए, डायरेक्ट करेंगे। छः सौ बीस रुपये किसी वस्तु का अंकित मूल्य है, अगर उस पर पंद्रह प्रतिशत की छूट दी गई तो वस्तु कितने प्रतिशत बच गई? अब वस्तु जो है वो पिचासी प्रतिशत बच गई, है ना? यानी कि पंद्रह प्रतिशत की छूट देंगे तो उसका मूल्य पचासी प्रतिशत बच गया अब, राइट? तो इसकी पचासी प्रतिशत की वैल्यू निकाल लो, आपका विक्रय मूल्य यहाँ पे सेलिंग प्राइस आ जाएगा डायरेक्ट। नहीं तो आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हो 620 का पहले 15 प्रतिशत निकालेंगे और फिर उसमें से 620 को घटाएँगे तो भी आंसर आएगा, कोई इशू नहीं है। पर हम डायरेक्टली निकाल लेते हैं पिचासी प्रतिशत की वैल्यू, है ना। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए पाँच दूनी दस, यहाँ पे बीस आएगा, ऊपर पाँच एकम पाँच, पंजू सत्ते पैंतीस, ये ज़ीरो से आपकी ज़ीरो कैंसिल, दो से कैंसिल करेंगे दो तिया छः, दो एकम दो। अब इकतीस को सत्रह से आपको मल्टीप्लाई करना है और आपका आंसर आपके सामने होगा। इकतीस को सत्रह से मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच सौ सत्ताईस रुपये आपका ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्या सभी ने यहाँ पे ऑप्शन बी को आंसर दिया है? छत्तीस नंबर क्वेश्चन देख लीजिए आपके सामने स्क्रीन पर, और ये जो टाइप है ये भी आपके एग्जाम के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है कि यदि बारह वस्तुओं का क्रय मूल्य नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। देखिए जब भी ऐसा प्रश्न दिए आपको तो पहले दिखा दिया है यहाँ पे कि लाभ ही होगा, तो प्रॉफिट परसेंट निकालना है। जब भी ऐसा प्रश्न दिखाई दे तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इन दोनों का डिफरेंस ले लेना है जो कि कितना है, तीन है, और उसके बाद विक्रय मूल्य के बराबर वाली जो वैल्यू है इसको आपको अपॉन में लेना है और मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर देना है। क्लियर है? तीन तिया आपका नौ बनेगा और सौ को अगर मैं तीन से डिवाइड करूंगा तो तैंतीस सही one by three percent option A correct answer होगा। क्या सभी को समझ में आया है? क्वेश्चन नंबर है आपके सामने थर्टी सेवन, इसका आंसर करिए। ये तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है कि सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत को भिन्न में बदलना है। पहले आप इसको सॉल्व कर लीजिए, सोलह तीन अड़तालीस और दो पचास बटा तीन बनेगा। अब क्योंकि यहाँ पे प्रतिशत है तो इसका भी आप क्या करेंगे, नीचे हंड्रेड लगा देंगे। अब सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आपके सामने होगा। ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, आगे सॉल्व करेंगे तो one by six, option D correct answer होगा। अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखिए जी आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। यदि 150 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी बिजली के खंभे को पाँच सेकंड में पार कर जाती है तो उसकी चाल कितनी है?
डायरेक्ट फॉर्मूला लगाएंगे। फॉर्मूला क्या लगेगा हमारा? स्पीड का। स्पीड क्या होती है? Distance upon time, right. Distance 150 metre, time दिया है 5 सेकंड। आगे सोल्व करेंगे तो यहाँ पे आपका 30 मीटर प्रति सेकंड आंसर आएगा, परंतु यहाँ पे जो आंसर है ये आपको किलोमीटर प्रति घंटे में दिया है। तो आगे देखिए, मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटे में बदलने के लिए अठारह बटे पाँच से मल्टीप्लाई करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। अब देखिएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच छः तीस, अठारह को छः से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो 108 किलोमीटर प्रति घंटा आपका राइट आंसर होगा। सभी को समझ में आया है? चलिए उनतालीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, सामने स्क्रीन पर है, इसका आंसर करिए जल्दी से। क्वेश्चन है, एक टंकी एक नल के द्वारा 12 घंटे में एवं दूसरे नल के द्वारा 8 घंटे में भरी जा सकती है। उन्हें ढाई घंटों तक खुला रखा जाता है तो टंकी का भरा हुआ भाग कितना है? चलिए बढ़ते हैं सॉल्यूशन पे। एक टंकी मैंने मान लिया ए, जो कि किसी टैंक को भर रही है 12 घंटे में, और दूसरी टंकी जो कि बी है किसी टैंक को भर रही है 8 घंटे में। सबसे पहले हमें टैंक की कैपेसिटी पता होनी चाहिए कि टैंक की कैपेसिटी कितनी है। तो इनका हम एलसीएम ले लेंगे जो कि कितना आएगा, 24 आएगा, और यही 24 जो है वो टैंक की कैपेसिटी है। अब देखिए बारह दूनी चौबीस और आठ तिया चौबीस, ये दो और तीन क्या हैं, टंकी को ए के द्वारा टंकी भरने की क्षमता, और ये तीन क्या है, बी के द्वारा टंकी को भरने की क्षमता। बोला है कि उन्हें सिर्फ अढ़ाई घंटों तक खुला रखा जाता है, तो वो अढ़ाई घंटे में टंकी का कितना हिस्सा भर देंगे। तो दोनों दोनों को खुला रखा है तो दोनों की एफिशिएंसी का टोटल कर लीजिए, कितना आएगा, पाँच आएगा। अब क्योंकि अढ़ाई घंटे तक तो खुला रखा है तो इसको मैं क्या कर लेता हूँ, फाइव बाई टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो अढ़ाई घंटे में ये कितना खोलेंगी, तो देखिए यहाँ पर पच्चीस बटा दो भाग जो है ये भर देंगे, है ना। दोनों मिलकर अढ़ाई घंटे में पच्चीस बटा दो भाग भर देंगे। आपको बताना है भरा हुआ भाग कितना है। तो देखिए पच्चीस बटा दो भाग भरा है, टोटल कैपेसिटी कितनी है 24 यूनिट, तो नीचे 24 से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब यहाँ पे आप सोल्व करेंगे तो 25 बाई फोर्टी एट आपका ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। जल्दी से बताइए क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर किया है। सिंपल सा क्वेश्चन था, बस यहाँ पे वैल्यू आपकी फ्रैक्शन में दी है, इसलिए आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चालीस आपके सामने स्क्रीन पर, इस प्रश्न का आंसर करिए। ये आपका एजिस वाले चैप्टर से क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि ए तथा बी की वर्तमान आयु का योग सौ वर्ष है। दस वर्ष बाद, दस वर्ष पहले दोनों की आयु का अनुपात पाँच रेशो तीन है तो ए की दस वर्ष पूर्व आयु ज्ञात करें। तो देखिए, यहाँ पर मैंने लिखा है ए रेशो बी और यहाँ पे इनकी दस वर्ष पहले की आयु का रेशो दे रखा है फाइव रेशो थ्री और यहाँ पे इनकी प्रेजेंट एज का टोटल दे रखा है हंड्रेड ईयर्स। तो देखिए, दस वर्ष पहले का रेशो है तो जो इनकी टोटल है, अगर मैं इनका टोटल देखूं कि दस वर्ष पहले इन दोनों की आयु का टोटल कितना था, तो देखिए दस वर्ष आपके ए से भी माइनस होंगे और दस वर्ष आपकी बी की आयु से भी माइनस होंगे, यानी कि टोटल हमको बीस वर्ष माइनस करने पड़ेंगे इन सौ वर्षों में। तो यहाँ पे इनकी जो आयु का टोटल हो जाएगा दस वर्ष पहले, वो हो जाएगा आपका अस्सी। इतना क्लियर है सभी को, है ना? अब देखिए दस वर्ष पहले का रेशो है फाइव रेशो तीन और दस वर्ष पहले की दोनों की आयु का टोटल है अस्सी। तो यहाँ पे इन रेशो का भी टोटल कर लेंगे तो रेशो में टोटल हो जाएगा आठ, यानी कि आठ रेशो की वैल्यू अस्सी के बराबर हो जाएगी। तो यहाँ से हम एक रेशो की वैल्यू निकालेंगे तो एक रेशो की वैल्यू हो जाएगी दस के बराबर। क्लियर है? अब हमको डायरेक्टली ए की दस वर्ष पहले की ही आयु पूछी है और ए का दस वर्ष पहले का रेशो कितना है, फाइव है। यदि एक रेशो की वैल्यू दस है तो फाइव रेशो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पचास वर्ष हो जाएगी। ऑप्शन आपका यहाँ पे डी करेक्ट आंसर होगा। बताइए किसी को कोई इशू है इस क्वेश्चन में? बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है आपके सामने कि आठ संख्याओं का औसत छः है तथा अन्य छः संख्याओं का औसत आठ है, सभी चौदह संख्याओं का औसत कितना होगा? तो देखिए आठ संख्याओं का औसत छः है, अगर मैं आठ को छः से मल्टीप्लाई कर दूं तो इन आठों संख्याओं का टोटल आ जाएगा फोर्टी एट। नेक्स्ट बोला है कि अन्य छः संख्याओं का औसत आठ है, यदि मैं छः को आठ से मल्टीप्लाई कर दूं तो अन्य छः संख्याओं का जो टोटल है वो कितना आ जाएगा, फोर्टी एट आ जाएगा। तो आपको बताना है सभी की सभी चौदह संख्याओं का औसत कितना होगा। देखिए ध्यान से, फोर्टी एट को फोर्टी एट में जोड़ेंगे तो इन दोनों चौदह संख्याओं का टोटल कितना है, चौदह संख्याओं का टोटल बनेगा आपका नाइन्टी सिक्स, राइट। अब टोटल संख्याएँ कितनी हैं? चौदह हैं। तो 96 को 14 से डिवाइड करेंगे तो इन सभी संख्याओं का औसत आ जाएगा। डिवाइड करते हैं, देखिएगा दो सत्ते चौदह, आगे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे दो चौके आठ और दो अट्ठे सोलह, फोर्टी एट बाई सेवन बन रहा है। आगे सॉल्व करेंगे सात छिक बयालीस, तो छः सही छः बटा सात, ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर 42 है आपके सामने, इसका आंसर करिए और बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, रेशो एंड प्रपोर्शन से। बढ़ते हैं सॉल्यूशन पे। देखिए इनको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं नाइन बाई फिफ्टीन भी लिख सकता हूँ, रेशो में है। और यहाँ पर जो समानुपात है इसको मैं is equal to forty five upon में एक्स भी लिख सकता हूँ। क्लियर है? यहाँ पे आपको एक्स की वैल्यू बतानी है। सॉल्व करते हैं आमने सामने वाला। देखिए मैंने आपको हमेशा बताया है कि जब भी फ्रैक्शन के बीच में बराबर का साइन हो तो आमने सामने वाला डिवाइड होता है और क्रॉस में हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो 9 से हम 45 को डिवाइड करेंगे तो 5 टाइम में जाएगा। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे x is equal to कितना आ जाएगा, 75। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 43 देखिए जल्दी से। स्टेबल शब्द को कितने तरीके से व्यवस्थित किया जा सकता है? इस क्वेश्चन को करने के लिए हम क्या करते हैं, फैक्टोरियल मान का प्रयोग करते हैं। देखिए इस टेबल में सबसे पहले आपको देखना है कितने वर्ड हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, टोटल छः वर्ड है, यानी कि आपको छः फैक्टोरियल का मान निकालना है। उसके बाद आपको हमेशा ये देखना होता है कि इसमें कितने वर्ड रिपीट कर रहे हैं। तो यहाँ पर कोई भी वर्ड रिपीट नहीं कर रहा है, इसीलिए आपको सिर्फ और सिर्फ छः फैक्टोरियल की ही वैल्यू निकालनी है। तो छः फैक्टोरियल की वैल्यू क्या होती है, छः गुणा पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक। फैक्टोरियल तो आप समझते हो ना, जैसे छः के बाद फैक्टोरियल लगा है तो छः से हम इसको उल्टा खोलना शुरू कर देते हैं जहाँ तक ये एक तक नहीं पहुँच जाता, राइट। अगर आपको तीन फैक्टोरियल का मान निकालना होता तो उल्टा खोलिएगा, तीन गुणा दो गुणा एक। अब इसको सोल्व करिए, छः पंजे तीस, तीस को चार से मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ बीस, एक सौ बीस को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तीन सौ साठ, और तीन सौ साठ को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे सात सौ बीस, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है।
क्लियर है सभी को? क्वेश्चन नंबर 44 देखिए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 44 देखिए, एक आयताकार खेत का परिमाप 480 मीटर है और इसकी लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात फाइव रेशो थ्री है, तो खेत का क्षेत्रफल ज्ञात करें। हमको परिमाप दिया है, परिमाप का फॉर्मूला होता है two into L plus B और क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है लेंथ इंटू ब्रेथ। क्लियर? तो देखिए two into L plus B की वैल्यू कितनी दे रखी है, five x plus three x. Ratio में है तो मैं इनको एक्स मान लेता हूँ, is equal to four eighty. Clear है? अब आगे सॉल्व कर लीजिए, दो से भाग करेंगे 480 को, तो यहाँ पे आठ एक्स बराबर दो सौ चालीस, तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x की वैल्यू आपकी आ जाएगी तीस। इतना क्लियर है ना? अब x की वैल्यू तीस है तो यहाँ से पाँच एक्स और तीन एक्स की वैल्यू निकाल लो, क्योंकि हम जब लंबाई चौड़ाई निकालेंगे तभी हम क्षेत्रफल निकाल पाएंगे। तो L आपका कितना आ जाएगा यहाँ से, पाँच या पंद्रह, एक सौ पचास, और आपकी जो चौड़ाई आएगी आयत की वो कितनी आएगी, नाइन्टी आ जाएगी। सिंपल है ना? अब देखिए यहाँ पे स्पेस कहीं नहीं है तो मैं इसको ऊपर सॉल्व कर देता हूँ। हमको लंबाई गुणा चौड़ाई निकालना है, यानी कि 150 गुणा 90 करना है, तो यहाँ पे 135 और लास्ट में डबल ज़ीरो। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? क्वेश्चन नंबर 45 देखिएगा, मैथ का लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद पांच क्वेश्चन रीजनिंग के हैं, उसको भी सॉल्व करेंगे। किसी वर्ग का विकर्ण 90 मीटर है तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा? देखिए वर्ग के विकर्ण का फॉर्मूला होता है अंडर रूट टू ए, जिसकी मान आपको दिया है 90 मीटर। तो ये जो रूट टू है ये कहाँ चला जाएगा आपका, यहाँ से हट के डिवाइड में चला जाएगा, यानी कि जो आपकी ए की वैल्यू है, वर्ग की भुजा है, वो कितनी है, 90 अपॉन में रूट दो है। हमको वर्ग का क्षेत्रफल निकालना है जिसका फॉर्मूला होता है ए स्क्वायर। क्लियर? तो देखिए आपको 90 रूट टू का क्या करना है, स्क्वायर करना है, और ये आपका एरिया आ जाएगा वर्ग का। तो सोल्व करेंगे तो ये आपका कितना बनेगा, नीचे आपका इक्यासी सौ बनेगा ऊपर, और नीचे आपका कितना बनेगा, दो बनेगा। अगर हम इसको फर्दर सोल्व करेंगे तो दो चौके आठ जीरो, दो पंजे दस जीरो, चार हज़ार पचास वर्ग मीटर। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है। क्या सभी को समझ में आया है? तो दोस्तों ये था आपका आज का मैथ का सेक्शन। बढ़ते हैं सेक्शन डी, आज का लास्ट सेक्शन और पांच प्रश्न रीजनिंग के। जल्दी से सोल्व करिए फटाफट से इन प्रश्नों को, विषम का चयन करें।
तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सी नवंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिए जुलाई, अगस्त, जनवरी क्या है, इकतीस दिन के महीने होते हैं, जबकि नवंबर आपका ओनली तीस दिन का महीना। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन देखिएगा, आपके सामने स्क्रीन पर है, श्रृंखला को पूरा करें। यहाँ पे आपको बताना है कि ये जो आपका फिल इन द ब्लैंक्स है, यहाँ पे कौन सी संख्या आएगी। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे क्या किया है, प्लस तीस ऐड किया है, आगे आपका प्लस बीस ऐड किया है और यहाँ पे आपका प्लस दस ऐड किया है। यानी कि अगर आप इस सीरीज़ को ध्यान से देखें तो तीस के बाद दस माइनस करके ऐड किया है, फिर बीस के बाद दस माइनस करके ऐड किया है, तो दस के बाद फिर से दस माइनस करेंगे और ऐड करेंगे। तो दस में अगर हम दस माइनस कर देंगे तो यहाँ पे ज़ीरो ही आ जाएगा, यानी कि जो अगली संख्या होगी वो कितनी होगी, चार सौ अस्सी ही रहेगी, है ना। यानी कि यहाँ पे आपका ऑप्शन डी जो है यही बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने यहाँ पे ऑप्शन डी को आंसर किया है? क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर किया है? चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट आपके सामने, इसका आंसर करिए। क्वेश्चन है कि डिश को ये लिखा जाता है तो पिंक को कैसे लिखेंगे? देखिए ध्यान से, यहाँ पे डिश को क्या किया है, उल्टा लिख दिया है, है ना, डी आई एस एच. ऐसे ही पिंक को उल्टा लिख देंगे पी आई एन के। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन ए जो है ये बिल्कुल आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन देखिए जी आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए जल्दी से। कौन सा शब्द दिए गए शब्द के प्रयोग से नहीं बनाया जा सकता? शब्द आपको दिया है रिफ्रैक्शन, तो इस रिफ्रैक्शन में क्या है, ऑप्शन डी देखिए, यहाँ पे आपको शब्द दिया है रेफर और इस रेफर में दो बार ई अल्फ़ाबेट का प्रयोग किया है, जबकि इस पूरे रिफ्रैक्शन में सिर्फ एक ही बार ई का प्रयोग हो रहा है। तो इसलिए ऑप्शन डी जो है रेफर, ये रिफ्रैक्शन के शब्द के प्रयोग से नहीं बनाया जा सकता। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखिएगा, आज का लास्ट क्वेश्चन, इसके बाद आपकी छुट्टी है। ये क्वेश्चन की स्टेटमेंट थोड़ी सी लेंथी है, तो इंग्लिश मीडियम वाले विद्यार्थी इंग्लिश में सॉल्व करिए, हम क्वेश्चन को हिंदी लैंग्वेज में पढ़ते हैं और डायरेक्ट करेंगे। सबसे पहले डायरेक्शन का क्वेश्चन है तो मैं डायरेक्शन बनाऊंगा। यहाँ पे आपका पूरब है, इस साइड आपका पश्चिम रहेगा और ऊपर की साइड उत्तर है और नीचे की साइड आपकी दक्षिण है, राइट। अब देखिए, एक व्यक्ति पाँच मीटर पूरब दिशा की ओर जाने के बाद, तो ये पाँच मीटर गया पूरब दिशा की ओर, उसके बाद तीस मीटर उत्तर दिशा की ओर जाता है, तो ये उत्तर दिशा की ओर तीस मीटर चला गया, है ना। इसको थोड़ा सा नीचे बनाते हैं। ये पाँच मीटर गया पूरब दिशा की ओर, ऊपर तीस मीटर चला गया उत्तर दिशा की ओर। उसके बाद वह दाईं ओर मुड़ता है और दस मीटर जाता है।
अब देखिए, क्योंकि ये उत्तर दिशा की ओर है तो इसका फेस ऊपर की साइड है। दाएं ओर क्या होता है, राइट हैंड साइड, तो वो राइट हैंड साइड गया और कितना गया, 10 मीटर गया। वह अंत में पुनः दाईं ओर मुड़ता है और 30 मीटर जाता है। अब इसका फेस है इस साइड, फिर से राइट हैंड साइड जाएगा तो वो नीचे की तरफ जाएगा और कितना जाएगा, 30 मीटर जाएगा। वह किस दिशा की ओर जा रहा है आपको ये बताना है सिर्फ। तो नीचे कौन सी डायरेक्शन है, दक्षिण है। ऑप्शन आपका यहाँ पे डी करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? तो दोस्तों ये थे आपके आज के पूरे की पूरे 50 प्रश्नों का model test paper. बताइएगा आज का सेशन कैसा लगा और इन 50 प्रश्नों में आज आपने कितने प्रश्नों का बिल्कुल राइट आंसर दिया है। ओके, ये आर्मी मॉडल पेपर 2022 है, यहाँ पे 2021 टाइप हो गया है। ये मत सोचना कि ये पुराना मॉडल पेपर है, ये आज ही लेटेस्ट बनाया है। आर्मी मॉडल पेपर 2022 है। क्लियर है? चलिए बताइएगा सभी को स्कोर सेक्शन वाइज कमेंट करना है कि सेक्शन ए में कितने राइट हुए हैं आपके, सेक्शन बी में, सेक्शन सी में और सेक्शन डी में। क्लियर है? ये जरूर बताइएगा आज का सेशन कैसा लगा, हमारा पढ़ाया हुआ आपको कैसा लगता है। मिलते हैं कल किसी और अच्छे सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।